देखो यार, बहुत सिंपल सी बात है। मान लो मैं तुम्हें एक ऐसे कमरे में लेके चलूं जहां पे सब कुछ बिखरा हुआ हो, कोई भी सही पोजीशन में चीज़ रखी ही ना हो, और मैं तुम लोगों से बोलूं कि देखो एक वाटर बॉटल रखी है, तुम्हें पूरा ध्यान उस वाटर बॉटल पर देना है, ध्यान से उस वाटर बॉटल को देखना है और अपनी नज़रें नहीं हटानी। कुछ टाइम बाद, कुछ क्षण बाद हो सकता है वाटर बॉटल के आसपास जो भी चीज़ें तुम्हें दिख रही थी वो धुंधली हो जाएं, क्योंकि तुम्हारा ध्यान सिर्फ वाटर बॉटल पर है। चप्पलें साइड में पड़ी हुई हैं, सोफे पर कपड़े अच्छे ढंग से नहीं रखे हुए, सब बिखरा हुआ है, लेकिन तुम्हारा ध्यान किस पर है? वाटर बॉटल पर। ऐसे ही लक्ष्य होता है। जब हमारी लाइफ में एक goal आ जाता है, एक लक्ष्य हो जाता है, तो हम क्या करते हैं, अपना पूरा ध्यान उस पर एकाग्र कर लेते हैं, जिसकी वजह से कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हमारी लाइफ में आए, इधर उधर की प्रॉब्लम्स आए, हमारा फोकस किस पर होता है? सिर्फ हमारे goal पर। और देखो दोस्तों, प्रॉब्लम्स का नेचर होता है आना और जाना, वो कभी स्टेबल नहीं होती। इस दुनिया में किसी भी चीज़ का नेचर स्टेबिलिटी नहीं है, हर चीज़ में चेंज होता है, आना और जाना। दुख आता है, ऐसे ही सुख आता है, बट वो कभी रुकता नहीं है। लेकिन जब हमारा ध्यान हमारे लक्ष्य पर होगा तो उन प्रॉब्लम्स का इफेक्ट हमारे ऊपर बहुत ही हद तक कम हो जाएगा, क्योंकि प्रॉब्लम्स आती हैं लेकिन इफेक्ट हम लेते हैं, वो खुद इफेक्ट नहीं करती, वो इफेक्ट हम लेते हैं अपने ऊपर। लेकिन ध्यान मेरा एक बार जब goal पर है तो आसपास की प्रॉब्लम्स अपने आप धुंधली हो जाती हैं। लेकिन अगर इसका ही उल्टा हम देखें कि हमारी लाइफ में कोई goal है ही नहीं, कोई लक्ष्य है ही नहीं, तो फिर क्या होगा, छोटी छोटी प्रॉब्लम भी हमारे लिए बहुत बड़ी लगेंगी। वो कुछ भी हो सकता है, छोटी सी कोई बात, किसी ने मुझसे कुछ कह दिया, क्यों कहा, ऐसा कैसे बोल दिया, उसने क्या मोटिव था बोलने का, ऐसा उसने बोला कैसे, मेरे से बोला। छोटी सी बात का भी हम राई का पहाड़ बना देते हैं, क्योंकि ध्यान देने के लिए कोई बात है ही नहीं, कोई लक्ष्य है ही नहीं, तो आसपास की छोटी छोटी चीजें भी हमारे सिर पर मंडराती रहती हैं। तो यार सीधी सी बात है, अगर मेरी लाइफ में कोई goal नहीं है तो छोटी छोटी बातें भी मेरे को बहुत ही बड़ी लगने लगेंगी, और इसी वजह से मैं अपनी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा टेंशन्स ले लूँगा, एंग्जाइटी ले लूँगा, परेशानियाँ ले लूँगा, खुद ही लूँगा, कोई दूसरा नहीं देगा। लेकिन अगर मेरी जीवन में, मेरी लाइफ में एक goal है तो मैं अपना पूरा फोकस उस goal पर दूंगा, और जो आसपास की प्रॉब्लम है ना वो मुझे छुएंगी भी नहीं। हाँ, हल्का सा टच करके निकल जाएंगी, बट ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर पाएंगी, क्योंकि मेरा फोकस, मेरी पूरी एकाग्रता, पूरा कंसंट्रेशन एक चीज़ पर है।
ये बिल्कुल ऐसे ही है एग्ज़ाम से पहले के दो तीन दिन हम पूरी मेहनत से पढ़ते हैं, पूरा ध्यान अपना पढ़ाई पर लगा लेते हैं, किताबों पर, आसपास कुछ भी हो रहा हो, आग ही क्यों ना लग जाए, हमारा ध्यान किधर है? पढ़ाई पर। कोई कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, मेरा फोकस पढ़ाई से नहीं हटता। सोचो अगर ऐसा फोकस, इतनी कंसंट्रेशन मेरे goal के प्रति मेरे पूरे जीवन में, या फिर चलो कुछ महीने ही लग जाए, तो मैं क्या अचीव कर सकूंगा अपनी लाइफ में, कितना कुछ अचीव कर लूंगा। तो बस इतनी सी बात है कि अगर लक्ष्य नहीं है तो टेंशन ज़्यादा है, प्रॉब्लम ज़्यादा है इन कंपैरिजन विद उस इंसान के साथ जिसके लाइफ में लक्ष्य है, goal है। जैसे हमारे शरीर को खाना चाहिए होता है ना, वैसे ही हमारे दिमाग को भी खाना चाहिए होता है। लेकिन दिमाग का जो खाना होता है वो होता है ऑक्सीजन, पानी, बाकी न्यूट्रिएंट्स जो आपको मिलते हैं आपके नॉर्मल खाने से। लेकिन इसके अलावा दिमाग का खाना एक और चीज़ होता है, वो होता है प्रॉब्लम। प्रॉब्लम का मतलब कुछ ना कुछ काम करने को चाहिए। दिमाग एक ऐसी मशीन है जिसे हम कहते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग मशीन। एक पूरी बॉडी, पूरे आपके शरीर का सी पी यू है। कुछ ना कुछ भाई काम चाहिए, कोई प्रॉब्लम चाहिए सॉल्व करने के लिए। अगर तुम नहीं दोगे प्रॉब्लम तो खुद ले लेगा, बगल से चूज कर लेगा, अपने आप उठा लेगा, फालतू की प्रॉब्लम ले लेगा, उस प्रॉब्लम का राई का पहाड़ बना देगा। लेकिन अगर मेरा goal है मेरे पास, मेरा लक्ष्य है और उसके प्रति मैं पूरा लगा पड़ा हूं काम पे, तो उसी से रिलेटेड प्रॉब्लम आने वाली है। और जो वो वाली प्रॉब्लम मैं सॉल्व करूंगा ना, अपने लक्ष्य से रिलेटेड जो प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा ना, वो मेरे को अलग ही ऊंचाई पर पहुंचा देगी। उसे मैं पॉजिटिव प्रॉब्लम कहूंगा कि हाँ, इसे सॉल्व करने से मुझे कुछ मिल रहा है। तो इसलिए भी लक्ष्य चुनना, बनाना, उस पर काम करना इम्पोर्टेंट बन जाता है। ये दिमाग बिल्कुल उस जीनी की तरह है, ये मन बिल्कुल उस जीनी की तरह है कि जिसको आपने उसके चिराग से तो निकाल दिया, लेकिन अब उसे आपको कुछ काम देना पड़ेगा, वो खाली नहीं बैठ सकता है। लोग अलग अलग प्रकार के काम देते हैं, अगर खुद काम नहीं दोगे तो खुद से काम ढूंढना शुरू कर देगा, और हो सकता है फालतू का बेकार का काम भी चुन ले, जैसे कि लड़ाई झगड़े करना, जैसे कि अपना समय बर्बाद करना, सोना, कुछ ना कुछ ले ही लेगा काम। लेकिन अगर प्रोडक्टिव काम देना है तो प्रोडक्टिव काम के लिए तो भैया लक्ष्य निर्धारित करना पड़ेगा, goal चूज करना पड़ेगा।
दोस्तों, ABrainoConcious चैनल के माध्यम से ये एक तरीके का पॉडकास्ट हमने शुरू किया है ताकि मैं भी कुछ बातें रख सकूं जो काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकती हैं मेरे लिए भी और आपके लिए भी, और आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में कुछ बातें बता सकें जो कि टॉपिक से ही रिलेटेड हो। तो प्लीज़ आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। Like, share, subscribe and comment, जो भी आपको ठीक लगे।